Hello students, welcome to AffairsCloud Learn to Lead. My name is Vikas Rana. तो स्टूडेंट्स, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। ये एप्लीकेशन स्पेसिफिकली एंड्रॉयड यूजर्स के लिए अवेलेबल है। इस एप्लीकेशन में आपको लॉगिन करना होगा अपनी जीमेल आईडी से, and once you have logged in आप इस पेज पे जाएंगे। आप यहाँ पर इस पेज पे देख सकते हैं एक कोड है क्रैक टेन। अगर आप ये कोड क्रैक टेन यूज करते हैं तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप परचेज करते हैं हमारा कोर्स को। अब कोर्स हम आप, आप सोचेंगे कि ये कोर्स इतना अच्छा, इतना इंपॉर्टेंट कोर्स क्यों है, क्या रीजन है इस कोर्स का इतना अच्छा होने का। देखिए, हम डेली बेसिस पे आपको current affairs प्रोवाइड करेंगे, वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे। मतलब डेली बेसिस पे हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करेंगे उस दिन के कंटेंट की, एकदम अच्छे से, बिल्कुल नोट्स फॉर्मेट में, ताकि आपको खुद के नोट्स ढूंढने ना पड़े, बनाने ना पड़े और ये नोट्स पढ़ के आपकी रिवीजन हो सके। यही आपको क्विज भी हम प्रोवाइड करेंगे सेम कंटेंट की डेली बेसिस पे, बीस से क्वेश्चंस की क्विज होगी, आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगी, जो आप रिवीजन के लिए हमारा पीडीएफ पढ़ के कोर्स को रिवीजन करने के लिए अगर आप जब चाहेंगे कि मैं कहां से रिवाइज करूं, हम आपको एप्लीकेशन पे ही रिवाइज करा देंगे अपनी थ्रू this quiz. ऐसे ही वीकली फॉर्मेट में आपको पचास क्वेश्चंस की क्विज मिलेगी और PDF, compiled PDF of important questions of that week. ऐसे ही मंथली बेसिस पे एक टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस की पीडीएफ मिलेगी, जो बहुत अच्छी पीडीएफ होती है, बिल्कुल कहते हैं ना एकदम star questions, most important questions of that month हम कवर करते हैं। इसी के साथ साथ जो बच्चे बैंक के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए तो ये एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है। बहुत अच्छा कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करते हैं, ninety nine point nine nine percent हम अपना कंटेंट कवर कर देते हैं रिलेटेड टू बैंकिंग अवेयरनेस। इसी के साथ साथ आपको पता होना चाहिए, हम अब प्रोवाइड करते हैं आपको बीस टॉपिक के पीडीएफ। ये टॉपिक की पीडीएफ कौन-कौन सी होती हैं, जैसे अगर आपने एग्जाम में देखा होगा ऐप से रिलेटेड, ऑब्यूटरी किस पर्सनैलिटी की मृत्यु हो गई, बुक्स किस बुक को कौन से ऑथर ने लिखी है, इंपॉर्टेंट डेज के बारे में, नेशनल अफेयर्स के बारे में, इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में, डिफेंस के बारे में, ये पर्टिकुलर सैटेलाइट किसकी है, ये मिसाइल किसके द्वारा लॉन्च की गई, तो इससे रिलेटेड हम सब आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। इसी के साथ साथ कुछ स्पेशल current affairs भी प्रोवाइड किए जाते हैं, इंटरेक्टिव पीडीएफ्स भी आपको प्रोवाइड की जाती हैं अगर आप हमारा कोर्स परचेज करेंगे तो, जो आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्पफुल रहेंगी। और जो ये सारा कंटेंट हम अभी आपसे मैं बात कर रहा हूं, ये कंटेंट बाइलिंगुअल है। बाइलिंगुअल मतलब इंग्लिश में भी प्रोवाइड किया जाता है एज वेल एज ये Hindi में भी हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे यूट्यूब चैनल को जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहां पर हम आप बहुत अच्छे से रिवाइज कराते हैं, आपको कंटेंट पढ़ाते हैं। आपको कुछ ना समझ आए तो आप वहां से जाके रेफर कर सकते हैं।
एक कोड और याद रखना, वो है विकास टेन। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास टेन का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक टेन के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर nine six double seven double three three eight six two, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of affairs cloud dot com पे। एंड I make sure हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। एक इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे कोर्स को दो साल के लिए एज वेल एज एक साल के लिए परचेज कर सकते हैं। अगर कोई बच्चा, कोई स्टूडेंट दो साल बाद एग्जाम देना चाहता है, वो लॉन्ग टर्म प्लान कर रहा है, आपकी ग्रेजुएशन अभी खत्म हुई है एंड आप चाहते हैं कि आपकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे से हो एंड आप अपना हंड्रेड परसेंट दे के एग्जाम देना चाहते हैं, तो आप दो साल का भी कोर्स परचेज कर सकते हैं। एज वेल एज अगर कोई प्लान कर रहा है नेक्स्ट ईयर पेमेंट करने का, नेक्स्ट ईयर प्लान कर रहा है अपना एग्जाम देने का, देन वो एक साल का कोर्स भी परचेज कर सकता है। इवन अगर आपने एक साल का कोर्स परचेज कर सकता है एंड आप उसका एक साल और एक्सटेंशन चाहते हैं, तो वो भी हमारा कोर्सेज ऑफर करता है, आप जाके चेक कर सकते हैं। Hello friends, how are you all? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम ट्वेल्थ जुलाई के इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करेंगे। ये सेशन काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। ऑल्सो फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टा हैंडल यहाँ पे मेंशन है। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, जो टेंथ एंड इलेवेंथ जुलाई के आपका होमवर्क के क्वेश्चंस थे, वो आप यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं जो करेक्ट हैं। हितेश भट्ट के द्वारा ये ऑप्शन सारे करेक्ट दिए गए हैं। So Hitesh Bhatt, congrats and best of luck for your future. तो ये पांच ऑप्शंस करेक्ट हैं, आप इनको आगे चेक कर सकते हैं अपने आंसर्स के साथ। नेक्स्ट न्यूज पे आते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले हम बात करेंगे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की। अभी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने एक तीन मेंबर की कमीशन सेटअप की गई for delimitation of municipal wards in Delhi. Delimitation मतलब, डीलिमिटेशन का मीनिंग होता है to fix the boundary और लिमिट ऑफ समथिंग, ठीक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने तीन मेंबर की कमीशन सेटअप की ताकि डीलिमिट कर सकें, लिमिट कर सकें म्युनिसिपल वार्ड्स इन दिल्ली की पावर्स को, ठीक, याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। इसी के साथ साथ अगर हम एमसीडी की बात करें, एमसीडी स्टैब्लिश किया गया था 1958 में। इसको तीन स्ट्रक्चर में डिवाइड किया गया था 2018 में by chief minister of Sheila Dikshit, ठीक है, जो थी आपकी East Delhi Municipal Corporation, North Delhi Municipal Corporation and South Delhi Municipal Corporation. फिर इनको रीयूनाइट करके वापस ऑन मई 2022, बाईस मई 2022 को इन तीन एग्जिस्टिंग सिविल बॉडीज को वापस से एक सिंगल एंटिटी बना दिया गया जिसको एमसीडी बोला गया। एमसीडी के अगर मैं स्पेशल ऑफिसर की बात करूं, अश्विनी कुमार रहेंगे एंड कमिश्नर रहेंगे एमसीडी के गणेश भारती।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट बड़ी अच्छी इंफॉर्मेशन है और इंपॉर्टेंट रहेगी आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से कि जीई हेल्थ केयर ने अभी इंडिया का पहला जीई इनोवेशन हब लॉन्च किया, इनोवेशन लैब लॉन्च किया। I repeat, 5G innovation lab किसके द्वारा लॉन्च किया गया इंडिया में फॉर द फर्स्ट टाइम, वो है जीई हेल्थ केयर के द्वारा। इसी के साथ साथ पूछेंगे अडानी ग्रुप, अडानी ग्रुप के द्वारा, अडानी ग्रुप के द्वारा अभी 5G सेक्टर में, 5G इंटरनेट टेक्नोलॉजी सेक्टर में एंट्री करने की बात की गई, जो कि काफी इंपैक्ट देगा एंड इवन चैलेंज करेगा जो एग्जिस्टिंग, अ, कंपनीज हैं जैसे जियो, एयरटेल, ठीक है, इनको ये आगे चैलेंज करेगा बिकॉज ये इस रेस में पहले से ही है और अडानी ग्रुप भी अभी इस 5G की रेस में जुड़ने वाला है। तो coming back, 5G innovation lab की बात करें, first organisation to launch 5G innovation lab in India वो है आपकी जीई हेल्थ केयर। मूविंग ऑन, हम एक बात करेंगे रिपोर्ट के बारे में जो कि यूनाइटेड नेशंस के द्वारा रिलीज की गई थी। इस यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट में बताया गया कि more than 2.3 billion people severely और moderately hungry in 2021 as per the UN report. इसके काफी सारे फैक्टर्स हैं और हम काफी बार डिस्कस कर चुके हैं कि सबसे पहला जो फैक्टर, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर जहां से ये सब शुरू हुआ वो था कोविड नाइनटीन। कोविड नाइनटीन में लॉकडाउन लगा, फिर आपकी काफी सारी रिस्ट्रिक्शंस हमें देखने को मिली, सप्लाई चेन टूट गई थी, जो छोटे बिजनेसेस थे वो शट हो गए थे, लोगों का जो घर पे आमदनी थी वो कम हो गई थी। फिर उसके बाद आ जाता है यूक्रेन वॉर। यूक्रेन वॉर से और बड़ा इंपैक्ट देखने को मिला क्या कि जो हम वीट एज को एक्सपोर्ट करते थे, जो रशिया और यूक्रेन, हम जानते हैं रशिया और यूक्रेन एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है वीट का, तो काफी देशों में ये एक्सपोर्ट करते थे, वॉर की वजह से वो एक्सपोर्ट बंद हो गया, तो फूड सिक्योरिटी इनसिक्योरिटी बढ़ गई। इवन फर्टिलाइजर्स को एक्सपोर्ट किया जाता था फ्रॉम यूक्रेन एंड रशिया। अब क्या हुआ, फिर वो जो जहाँ पे जिन कंट्रियों ने ये एक्सपोर्ट करते थे वहां पे फूड इनसिक्योरिटी हुई, तो उन कंट्रियों ने काफी कंट्रियों में से इंडिया को अप्रोच किया। लेकिन इंडिया में क्या दिक्कत हुई, इंडिया में आ गई हीट वेव, जिसकी वजह से इंडिया में काफी सारी क्रॉप्स डिस्ट्रॉय हो गई। फिर इंडिया ने भी बैन लगा दिया एक्सपोर्ट पे वीट का। किस क्या बैन लगाया कि कोई भी प्राइवेट प्लेयर एक्सपोर्ट नहीं करेगा वीट को, सिर्फ गवर्नमेंट की जो एजेंसीज हैं, जो रजिस्टर्ड एजेंसीज हैं गवर्नमेंट की, उन्हीं के द्वारा किसी भी कंट्री को अगर एक्सपोर्ट करना होगा तो सिर्फ गवर्नमेंट एक्सपोर्ट करेगी, कोई भी प्राइवेट एक्सप्लोर, प्लेयर एक्सपोर्ट वीट का नहीं करेगा। ठीक है, ये हमने चीजें देखी, इंडिया को अपना भी ध्यान रखना है, बाकियों का भी ध्यान रखना है, इसलिए वजह से ये स्टेप लिया गया था। एंड हम देखते हैं जिसकी वजह से अब अगर एक बड़े स्केल पे ऑल अराउंड द वर्ल्ड देखें तो जो फूड इनसिक्योरिटी है ये एक बहुत बड़ा इशू बनता जा रहा है। काफी जगह पे तो प्रॉपर न्यूट्रिएंट का खाना ही नहीं मिलता है, काफी, काफी जगह ऐसी है जहाँ पे खाना तो मिलता है लेकिन वो प्रॉपर न्यूट्रिशियस फूड नहीं होता, गंदगी होती है उस फूड में, पानी साफ नहीं मिलता, पानी एक पानी भी एक बहुत बड़ी इशू होने वाला है। ठीक है, तो ये सारी रिपोर्ट किन के द्वारा, यूनाइटेड नेशन के द्वारा अभी रिलीज की गई। सोफी 2022, सोफी क्या है, state of food security and nutrition in the world 2022 की ये रिपोर्ट रहेगी, सोफी 2022। ठीक है, चलिए एक चीज यहां पे करेक्ट कीजिए, यूनाइटेड स्टेट्स नहीं, यूनाइटेड नेशंस के द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज की गई थी।
नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे, इंडिया ने अभी एक कंसिस्टेंट इंप्रूवमेंट दिखाई है इकोनॉमिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में in the last four, four years as per the PhD chamber. Highly important, याद रखिएगा ये रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की गई है अभी, ये रिपोर्ट आपकी रिलीज की गई है PhD chamber of commerce and industries के द्वारा ये रिपोर्ट रिलीज की गई, जिसमें बताया गया कि इंडिया ने कंसिस्टेंटली इंप्रूव किया है अपनी इकोनॉमिक परफॉर्मेंस में। इसी के लिए एक आ जाता है आईईआर। आईईआर क्या होता है? International economic resilience. I repeat, अभी इंडिया की अगर मैं इकोनॉमिक, इंटरनेशनल इकोनॉमिक रेजिलियंस 2022 की रिपोर्ट की बात करूं, ये टॉप 10 इकोनॉमीज में से डाटा रिलीज किया जाता है। और पिछले 4 सालों का अगर मैं आईईआर रिपोर्ट के हिसाब से डाटा देखूं तो इंडियन इकोनॉमी 2019 में थी छठे प्लेस पे। आप इकोनॉमिक ग्रोथ देखिए, इंडिया कितने अच्छे से ग्रो कर रहा है इस पर्टिकुलर इंडेक्स में अपनी इकोनॉमी के हिसाब से। देखिए 2019 में छठी रैंक थी, 2020 में चौथी रैंक हो गई, 2021 में तीसरी रैंक हो गई और 2022 में दूसरी रैंक हो गई। तो आप देख रहे हैं हर साल इंडिया इंप्रूव कर रहा है अपनी इकोनॉमिक परफॉर्मेंस में। और ये डाटा रिलीज किया गया किसके द्वारा? PhD chamber of commerce and industry के द्वारा इस डाटा को रिलीज किया गया। और अब जो इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है, इंडिया की रैंक 2022 में कितनी है? सेकंड रैंक इंडिया की। फिर इसी के साथ साथ आपको याद रखना है जो फर्स्ट पोजीशन आ जाती है जिस स्टेट कंट्री की, वो दो है, दो कंट्री फर्स्ट पोजीशन को शेयर करती है in this international economic resilience index में, वो है जर्मनी और कनाडा। ये दोनों फर्स्ट पोजीशन को शेयर करती हैं। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे पंजाब नेशनल बैंक ने अभी एक एमओयू साइन किया इंडियन एयरफोर्स के साथ। इंडियन एयरफोर्स के साथ ये पीएनबी के द्वारा एमओयू साइन किया गया for PNB Rakshak plus scheme. PNB Rakshak plus scheme क्या है कि कोई भी एयरफोर्स का आपका या फिर कोई भी आर्मी पर्सनल, एयरफोर्स पर्सनल, ये इनको इंश्योरेंस स्कीम प्रोवाइड की जाएगी। इंश्योरेंस स्कीम कैसी प्रोवाइड की जाएगी? उनकी जो अगर डेथ हो जाती है ड्यू टू एक्सीडेंट, उनको 50 लाख रुपए मिलेंगे। अगर उनकी एयरक्राफ्ट के एक्सीडेंट में डेथ होती है तो 1 करोड़ रुपए का कंपनसेशन मिलेगा। अगर उनको पार्शनल, पार्शली इंजर्ड होते हैं वो या फिर उनको पार्शली डिसेबल्ड होते हैं तो उनको 50 लाख तक का इंश्योरेंस कवर मिलेगा। ये स्कीम किसके द्वारा लॉन्च की गई? पीएनबी के द्वारा लॉन्च की गई, पीएनबी रक्षक प्लस स्कीम। इसी के साथ साथ सिर्फ इंडियन एयरफोर्स नहीं, आपको याद रखना है ये जो आपकी स्कीम है ये कई और फोर्सेस में आपको अकाउंट करती है बाकी फोर्सेस को। जैसे अगर हम बात करें आपके retired trainees, serving trainees, defence force के, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस के, स्टेट पुलिस फोर्स के, मेट्रो पुलिस फोर्स के, इन सबको भी इसमें इंक्लूड करा गया है। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर हम बात करें इसी में आपका border security force, CRPF, ITBP as well as CISF, इन सब के पर्सनल्स को भी इसमें इंक्लूड करा जाएगा इस स्कीम में। फिर अभी हमने देखा ये थी इंडियन एयरफोर्स की। तो अगर हमने कल ही आपकी वीडियो पे ध्यान दिया होगा आपने, तो एक्सिस बैंक ने एक्सिस बैंक ने भी एक अभी टाई अप किया इंडियन एयरफोर्स के साथ कि जो इंडियन एयरफोर्स के सैलरी अकाउंट्स होंगे ना, उनको कौन मैनेज करेगा? एक्सिस बैंक मैनेज करेगा। I repeat, Indian air force के जो सैलरी अकाउंट्स होंगे उनको कौन सा बैंक मैनेज करेगा? इंडियन एयरफोर्स मैनेज करेगा। नेक्स्ट पे आते हैं, NPCI national payment corporation of India ने अभी कोलैब किया जेबीआईएमएस के साथ। जेबीआईएमएस क्या होता है? जेबीआईएमएस है Jamnalal Bajaj institute of management studies. National payment corporation of India ने कोलैब किया Jamnalal Bajaj institute of management studies के साथ ताकि एक मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम लाया जा सके डिजिटल पेमेंट्स में। डिजिटल पेमेंट्स हम देख रहे हैं कितना ज्यादा इंडिया में डिजिटल पेमेंट का एक, आप कह सकते हैं ना, लहर सी आ जाती है किसी चीज की, तो वो इंडिया में एक डिजिटल पेमेंट की लहर सी आ गई है। आप देखते हैं हर शॉप पर आपको डिजिटल पेमेंट की फैसिलिटी मिलेगी, बार कोड मिलेगा आपको, क्यूआर कोड मिलेगा आपको, ताकि आप उस क्यूआर कोड को स्कैन करें एंड पेमेंट कर सकें। इवन रिमोट एरियाज में आपको क्यूआर कोड मिल जाते हैं टू स्कैन देम। इसी के साथ साथ आप देखेंगे काफी सारी organisation, be it Google, Microsoft, चाहे व्हाट्सएप की बात करें, वो व्हाट्सएप बिजनेस को, अपने बिजनेस को ऑनलाइन लाने के लिए काफी सारे अलग इनिशिएटिव ला रही हैं। ये सारी इंडिया में इतना टारगेट क्यों कर रही हैं? The main reason is population. India में पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है कि अगर हम उनको कैटर कर लेते हैं तो वो एक बहुत अच्छा सोर्स बन जाता है फॉर इनकम। जैसे आप देखते हैं इंस्टाग्राम, कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, इंस्टाग्राम पर क्या होता है कि आपके अगर ज्यादा से ज्यादा फॉलोअर्स हैं, आपकी रीच ज्यादा है, आपकी एक्टिविटी ज्यादा है, तो आपको जो स्पॉन्सर मिलेंगे वो भी ज्यादा अच्छे स्पॉन्सर मिलेंगे। You have better opportunity to learn to earn also. ठीक है, तो इसी वजह से सब कुछ डिजिटाइज करने का एक और फायदा होता है कि सब कुछ ट्रांसपेरेंट हो जाता है, कि डिजिटाइज पेमेंट में कोई ब्लैक मनी का कोई स्कोप नहीं रहता। पूरा डाटा जो आपने पैसा कमाया, जो आपने पैसा बाहर दिया, किसी को सैलरी दी या कहीं और से आपने पैसा आपके अकाउंट में आ रहा है, तो उसका पूरा रिकॉर्ड रहता है, जो कि एक बहुत अच्छी चीज होती है, जिससे आप ब्लैक मनी को अवॉइड नहीं कर सकते। आप ब्लैक मनी से नहीं बच सकते। आपके पास अगर ब्लैक मनी है आपको वो शो करना पड़ेगा with the help of digital payment, अगर ये मैंडेटरी कर देते हैं। फिजिकल मनी आप देखते हैं धीरे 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 एक टाइम ऐसा आएगा कि फिजिकल मनी कम हो जाएगा। इवन अगर आपने अभी न्यू दिल्ली की न्यूज सुनी हो तो सब कुछ डिजिटल करने की बात किया उन्होंने अपने प्रोसीडिंग्स को गवर्नमेंट के, जो इंपॉर्टेंट और कुछ सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स होते हैं उन्हीं को offline as a paper module medium के थ्रू भेजा जाएगा, लेकिन बाकी सारी जो आपकी ट्रांजैक्शंस होंगी, जो आपकी प्रोसीडिंग्स होंगी, जो गवर्नमेंट के द्वारा रूल्स निकलेंगे या किसी को कोई डॉक्यूमेंट भिजवाना है किसी एक डिपार्टमेंट से दूसरा डिपार्टमेंट में, वो सारा आप कुछ डिजिटली होगा, पेपरलेस फॉर्मेट में अब शिफ्ट हो गई हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, नास्कॉम की बात करेंगे। National association of software and service company NASSCOM ने अभी invest no investment New South Wales, जो कि एक ऑस्ट्रेलिया की government economic development and investment attraction agency है, इनके साथ कोलैब किया ताकि इंडिया के IT SMEs को बढ़ावा दे सके, मतलब इंडिया के IT SMEs में इन्वेस्टमेंट कर सकें लोग, बाहर से आके एफडीआई आ सके इंडिया में, इंडिया को ग्रो कर सकें और अलग-अलग वेरियस टेक्नोलॉजी जो कि ऑस्ट्रेलिया में है, जो ऑस्ट्रेलियन लोग यूज करते हैं, जो ऑस्ट्रेलिया की कंपनी, जो ऑस्ट्रेलिया के एमएसएमई अपनी टेक्नोलॉजी चला रहे हैं, जिसके बेसिस पे वो बिजनेस कर रहे हैं, उस टेक्नोलॉजी को हम इंडिया में भी इंप्लीमेंट करें। इसी के साथ साथ याद रखिएगा, इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के साथ एक एमओयू भी साइन किया था और ये एमओयू था टूरिज्म के लिए, टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए, टूरिस्ट को बढ़ावा देने के लिए ये एमओयू साइन किया गया था बिटवीन इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया। फिर नेक्स्ट बात करेंगे Maharashtra government, Maharashtra metro. Maharashtra metro ने national highway authority of India नाइक के साथ मिलकर अभी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया for the longest multilayer viaduct in Nagpur. ये 3.14 किलोमीटर लंबा वायाडक्ट है जो कि लॉन्गेस्ट मल्टीलेयर वायाडक्ट है, कहां पर? नागपुर, महाराष्ट्र में। ठीक है, कौन सी दो ऑर्गेनाइजेशन याद रखेंगे? महाराष्ट्र मेट्रो और दूसरी है नाई। फिर एक चीज आप यहाँ पे पिक्चर से समझिए मैं क्या बता रहा हूं, क्यों highest longest multilayer viaduct है। आप यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर देख रहे हैं, ये हो गया ग्राउंड फ्लोर, इसके ऊपर आ गया फर्स्ट फ्लोर जहां पे आपका एलिवेटेड रोड बना है, और इसी के ऊपर आ गया आपकी मेट्रो, मतलब एलिवेटेड रोड के भी ऊपर आपकी मेट्रो है। तो ये लॉन्गेस्ट मल्टीलेयर वायाडक्ट है जो कि 3.4 किलोमीटर एक्सटेंड करेगा, ये ऐसे तीन लेयर्स में, ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट और सेकंड लेयर में। ठीक है, और ये कहां पर है? नागपुर में है। और किस ऑर्गेनाइजेशन को वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, किन दो ऑर्गेनाइजेशन ने? वो है Maharashtra metro and national highway authority of India ने मिलकर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं हम order of the rising sun gold and silver award के बारे में। ये order of the rising sun gold and silver award किन के द्वारा दिया जाता है? जापान के द्वारा। आपको याद रखना है order of the rising sun ही अगर आ जाता है तो ये किस कंट्री से एसोसिएटेड करते हैं? ये जापान से एसोसिएटेड करते हैं हम। ठीक है, तो गवर्नमेंट ऑफ जापान के द्वारा order of the rising sun gold and silver award से सम्मानित किया गया किस व्यक्ति को? वो है vice chairman of Sanmar group Narayanan Kumar ji. Narayanan Kumar ji को अभी जो कि वाइस चेयरमैन सनमार ग्रुप के, इनको गवर्नमेंट ऑफ जापान के द्वारा order of the rising sun gold and silver award से सम्मानित करा गया। इंपॉर्टेंट रीजन क्या था कि इनको क्यों इस अवार्ड से सम्मानित किया गया? क्योंकि इन्होंने का जो कंट्रीब्यूशन था इकोनॉमिक रिलेशन को बढ़ाने के लिए बिटवीन इंडिया एंड जापान, इस वजह से इनको सम्मानित करा गया। आई रिपीट, इंडिया और जापान के बीच में इकोनॉमिक रिलेशंस को और बेटर करने के लिए इन्होंने बहुत कंट्रीब्यूट किया है एंड इसीलिए नारायण कुमार जो कि वाइस चेयरमैन है आपके सनमार ग्रुप के, इनको सम्मानित किया गया order of the rising sun gold and silver award से। नेक्स्ट पे आ जाते हैं हॉल, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और साफरान। साफरान ये आपकी एक फ्रांस की कंपनी है, याद रखिएगा, ये आपके हेलीकॉप्टर इंजन्स को बनाती है। ठीक है, तो अभी रिसेंटली हॉल एंड साफरान के द्वारा एक एमओयू साइन किया गया ताकि इंडिया में ताकि इंडिया में आपके हेलीकॉप्टर इंजन्स को बनाया जा सके। ठीक है, हेलीकॉप्टर इंजन्स को बनाया जा सके। ये जो आपका हॉल और साफरान के बीच में एमओयू साइन हुआ है ना, ये एक जॉइंट वेंचर है, ये एक 50-50 जॉइंट वेंचर होगा। ये अपनी एक खुद की कंपनी सेटअप करेंगे, इंडिया एरोस्पेस कंपनी सेटअप करेंगे, ठीक है, जो 50-50 जॉइंट वेंचर में होगी Hindustan aeronautics limited and Safran के साथ, जो कि हेलीकॉप्टर इंजन्स को डेवलप करेगी। जो फ्यूचर की टेक्नोलॉजी होंगी उसके बेसिस पे जो आपके हेलीकॉप्टर इंजन्स डेवलप किए जाएंगे। यहाँ पर हॉल की बात करें, 1964 में एस्टेब्लिश किया गया था, बेंगलोर कर्नाटका में इनका हेडक्वार्टर रहेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट न्यूज पे आते हैं। नासा की बात करें, नासा हम जानते हैं स्पेस एजेंसी है यूएसए की, तो नासा के द्वारा अभी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से एक गार्बेज बैग जिसका वेट है 78 किलोग्राम्स उसको रिलीज किया गया और उनके द्वारा बोला गया कि जब ये एंटर करेगा ना एटमॉस्फेयर में, दो चीज होंगी। पहली, ये बर्न कर जाएगा जब वो री एंट्री करेगा ऑर्बिट एटमॉस्फेयर में। जब हम जानते हैं एस्ट्रॉइड्स हो गए, मीटरॉइड्स हो गए, तो जब ये मीटरॉइड्स आपका एस्ट्रॉइड तो बहुत बड़ा हो गया, मीटरॉइड या फिर कोई भी स्पेस जंक आपका एयरक्राफ्ट का कोई भी छोटा सा, अगर हम स्पेस जंक का कोई भी इक्विपमेंट या कोई भी छोटा पार्ट देखें, जब वो एटमॉस्फेयर में एंट्री करता है ना तो वो बर्न हो जाता है, रेजिस्टेंस और हीट की वजह से वो बर्न हो जाता है। तो इसीलिए इन्होंने बोला जो ये 78 केजी का गार्बेज बैग है ना, जो रिलीज किया गया इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से नासा के द्वारा, ये एंट्री करते ही बर्न हो जाएगा। तो किसी को भी कोई इंपैक्ट लेने की जरूरत नहीं है कि ये कहीं पे लैंड करेगा या किसी पे क्रैश करेगा। दूसरी चीज आपको याद रखना है कि ये ऑर्बिट नहीं करेगा, L E O, LEO earth orbit में आपका ये रिवॉल्व नहीं करेगा अराउंड द अर्थ, ये सीधा आके बर्न कर जाएगा। तो ये दो चीज याद रखनी है। ठीक है, ये जो waste disposable technology has been jointly developed by NASA के John space centre and Nanoracks के द्वारा। ठीक है, earlier the waste was cleared by Cygnus cargo spacecraft, whereas where the entire spacecraft will be burnt up as a part of waste disposable. मतलब पहले तो पूरा एयरक्राफ्ट को एज अ वेस्ट डिस्पोजेबल के रूप में बर्न कर दिया जाता था ड्यूरिंग एंट्री। ठीक, तो कमिंग बैक आपको याद रखना है, नासा के द्वारा एक गार्बेज बैग रिलीज किया गया, 78 किलोग्राम का रिलीज किया गया, आईएसएस से रिलीज किया गया। नेक्स्ट हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स की। किन्होंने जीती? चार्ल्स, चार्ल्स लेस्लर ने जीती, जो कि फरारी के ड्राइवर हैं। ऐसे ही मैं पूछूं एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स किसके द्वारा जीती गई? मैक्स वर्स्टैपन के द्वारा जीती गई, जो कि रेड बुल के ड्राइवर हैं। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे विटेली सिवुक की। विटेली सिवुक ये यूक्रेन के ग्रैंड मास्टर हैं। ठीक है, इनके द्वारा अभी सेकंड ला प्लैंक चेस फेस्टिवल 2022 को जीता गया। आई रिपीट, विटेली सिवुक इनके द्वारा second edition of Planck chess festival 2022 को जीता गया। और ये विटालिक सुविक कहाँ से बिलोंग करते हैं? यूक्रेन से बिलोंग करते हैं। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है ये विटालिक सुविक 19 साल के हैं, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट पोजीशन विटालिक सुविक की आई और जो सेकंड पोजीशन आई ना वो इंडिया के ग्रैंड मास्टर पी इनियान की है। ये आपको याद रखना है, इंडिया के ग्रैंड मास्टर पी इनियान की सेकंड पोजीशन I in this tournament. Moving on, next बात करेंगे ऑबिट्री की। गॉडफादर, द गॉडफादर एक काफी फेमस मूवीज है, ये दो तीन सीरीज, दो तीन मूवीज की सीरीज है गॉडफादर। इनके एक्टर जेम्स कान, इनका रिसेंटली निधन हो गया है एट द एज ऑफ 82, याद रखिएगा, ठीक है। California United States of America में इनका निधन हो गया, जेम्स एडमंड कैन, जो कि एक रियोन्ड अमेरिकन एक्टर थे, काफी फेमस एक्टर थे for the film the Godfather. Next हम बात करेंगे father of Indian internet B K Singhal, इनका निधन हो गया रिसेंटली, इनको फादर ऑफ इंटरनेट बोला जाता है, काफी important, father of Indian internet, ठीक है। ये फॉर्मर चेयरमैन थे आपके वीएसएनएल के, ठीक है, former chairperson of VSNL. VSNL क्या है? विदेश संचार निगम लिमिटेड के, ठीक। और इनको फादर ऑफ इंडियन इंटरनेट भी बोला जाता था। 82 की एज में इनका निधन हो गया। हरियाणा में इनका जन्म हुआ था, लेकिन 1947 में ये हरियाणा से न्यू दिल्ली आ गए थे। एक चीज और याद रखना है, इनको बुलडोजर के नाम से भी जाना जाता था। बुलडोजर क्यों कहा जाता था? क्योंकि अगर कहीं से पॉलिटिकल प्रेशर आ रहा है, आपका ब्यूरोटिक, ब्यूरोक्रेटिक प्रेशर आ रहा है, तो उसको ये बहुत अच्छे से हैंडल करते थे, उसको कैसे सॉल्व करना है, उस सिचुएशन से कैसे डील करना है, ये बहुत अच्छे से करते थे। और इंडिया में इंटरनेट का जो एक रेवोल्यूशन हमें देखने को मिला है, उनमें इनका काफी योगदान है। Father of Indian internet B K Singhal has passed away recently. एक चीज और याद रखना, अगर मैं आपसे पूछूं फादर ऑफ इंडियन स्टेटिस्टिक्स, वो कौन है? पीसी महालनोबिस, ठीक है, याद रखना फादर ऑफ इंडियन स्टेटिस्टिक्स कौन है? पीसी महालनोबिस। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे ex president of Mexico Luis Echeverria, इनका रिसेंटली निधन हो गया है एट द एज ऑफ 100। अगर हम इनकी बात करें तो 100 साल की उम्र में इनका निधन हो गया। मैक्सिको सिटी से ये बिलोंग करते हैं। ये एक मैक्सिकन लॉयर थे, एकेडमिक थे और पॉलिटिशियंस थे। एक चीज और याद रखना है, ये फिफ्टी सेवेंथ प्रेसिडेंट थे Mexico, he was the fifty seventh president of Mexico. इनका भी रिसेंटली निधन हो गया है। मूविंग ऑन, नेक्स्ट हम बात करेंगे एक बुक की जो कि मीनाक्षी लेखी, जो कि हमारी यूनियन स्टेट, अ, मिनिस्टर हैं of state for external affairs and culture, इनके द्वारा रिलीज की गई। इस बुक का नाम है स्वाधीनता संग्राम ना सरवीरो, ठीक है, स्वाधीनता संग्राम ना सुरवीरो। ये बुक गुजराती में है जो कि लॉन्च की गई किनके द्वारा? मीनाक्षी लेखी के द्वारा। आपकी जो सैक्रिफाइस रहेगा फ्रीडम फाइटर्स का, उनके बेस पे उनकी एक कहानी, इनका उनका कंट्रीब्यूशन इसमें बताया गया है। और ये कौन सी लैंग्वेज में रहेगी? गुजराती में रहेगी, ठीक है। This book has been prepared by Hindu spiritual and service foundation in Ahmedabad, Gujarat.
फिर आ जाते हैं नेशनल फिश फार्मर्स डे की। कब ऑब्जर्व करते हैं नेशनल फिश फार्मर्स डे? 10 जुलाई को ऑब्जर्व किया जाता है। और इसी के साथ साथ याद रखना, ये जो नेशनल फिश फार्मर्स डे हमने ऑब्जर्व किया 10 जुलाई 2022 को, ये बाईसवां एडिशन था आपका नेशनल फिश फार्मर्स डे का। फिर नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे वर्ल्ड पॉपुलेशन डे की। 11 जुलाई को हम ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड पॉपुलेशन डे। और अभी एक रिसेंटली डाटा रिलीज किया गया कि इंडिया सरपास कर देगा चाइना को टू बिकम द वर्ल्ड की most populated city by the year 2023। मतलब अगले साल इंडिया सर बन जाएगा वर्ल्ड की most populated country in the world. World population day 11 July 2022 को ऑब्जर्व किया जाता है। अगर मैं बात करूं पहला वर्ल्ड पॉपुलेशन डे कब ऑब्जर्व किया गया था, तो 11 जुलाई 1990 में हमने पहला वर्ल्ड पॉपुलेशन डे ऑब्जर्व करा था। हेडक्वार्टर कहां पर है यूनाइटेड नेशन का? ये है न्यूयॉर्क में। यूएनडीपी का कहां पर है? यूएनडीपी का भी आपका कहां पर है? न्यूयॉर्क में। फिर वॉशिंगटन डीसी में आपके दो हेडक्वार्टर आते हैं, वर्ल्ड बैंक का और आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का। मूविंग ऑन, नेक्स्ट हम बात करेंगे नेशनल स्टूडेंट्स डे। 9 जुलाई को हम नेशनल स्टूडेंट्स डे ऑब्जर्व करते हैं। Reason being to bring positive change in the Indian education system. 9 July को ही क्यों ऑब्जर्व करते हैं? क्योंकि एबीवीपी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, इसका जन्म हुआ था 9 जुलाई 1949 को। ये आपका एक स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि किन की आइडियोलॉजी पे वर्क करता है? स्वामी विवेकानंद की आइडियोलॉजीज पे इसको सेटअप किया गया था as a form of student organisation 9 July उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, नेशनल स्टूडेंट्स डे ऑब्जर्व किया जाता है 9 जुलाई को, याद रखिएगा। और अगर पूछ लें तो ये किन की आइडियोलॉजी पे बेस्ड थी ये अखिल भारतीय विद्या परिषद, विद्यार्थी परिषद, तो ये आपकी स्वामी विवेकानंद की आइडियोलॉजीज पे वर्क करते हैं, उनकी आइडियोलॉजीज पे बिल्ट थी ये स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन। और 2022 में हमने कौन सा डे ऑब्जर्व किया? Seventy fourth foundation day of national ABVP हमने ऑब्जर्व किया। ठीक है, सेवेंटी फोर्थ। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे त्रिपुरा गवर्नमेंट ने अभी एक स्कीम लॉन्च की है, earn with learn. Earn with learn एक नई स्कीम लॉन्च की गई। बेसिकली यहाँ पे क्या है कि जिन बच्चों ने कोविड नाइनटीन के टाइम पे ड्रॉप आउट कर दिया था स्कूल, उनका डाटा लाने के लिए घर घर जाकर, डोर टू डोर जाकर उनका डाटा लाने के लिए कि कितने बच्चे यहाँ पे वर्क करते हैं, कितने बच्चे आपके पढ़ रहे हैं, किन्होंने स्कूल ड्रॉप आउट किया, तो ये सारी चीजें लाने के लिए ये नई scheme earn with learn launch की गई as a part of Vidyalaya Chalo Abhiyan. जो बच्चे ड्रॉप आउट कर चुके हैं उनको एंकरेज करना कि वापस वो अपनी एजुकेशन स्टार्ट करें, बी इट एनी रीजन। उनको फाइनेंशियल हेल्प चाहिए तो गवर्नमेंट उनको फाइनेंशियल हेल्प भी प्रोवाइड करने के लिए रेडी है। ठीक है, तो याद रखिएगा जो थर्ड ईयर के बच्चे हैं वो भी इसमें वॉलंटियर कर सकते हैं इस स्कीम में जाके, ताकि ये हेल्प करें to get the proper data. और ये स्कीम रहेगी अर्न विद लर्न। ये किसके अंडर लॉन्च की गई थी? विद्यालय चलो अभियान के अंडर लॉन्च की गई थी, टू इनको रिवाइव करने के लिए स्कीम को कि विद्यालय चलो अभियान के बच्चों जो जो स्कूल छोड़ चुके हैं उनकी एजुकेशन पूरी हो सके। देखो अगर एजुकेशन पूरी होगी ना तो बच्चे स्किल्स डेवलप करेंगे, और स्किल्स डेवलप करेंगे तो वो खुद के लिए एम्प्लॉयमेंट ढूंढ सकते हैं, उनको प्रॉब्लम नहीं आएगी, उनको किसी पे निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। ठीक है, तो ये अर्न विद लर्न ये किन की स्कीम? त्रिपुरा की। विद्यालय चलो अभियान ये किसकी? त्रिपुरा की। ठीक है, याद रखिएगा। तो ये थी हमारी न्यूज फ्रेंड्स। आइए अब एक वन लाइनर में सब कुछ डिस्कस कर देते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने सेटअप की तीन member commission for delimitation of municipal wards in Delhi. GE health care ने लॉन्च किया पहला 5G innovation lab in India. 2.37 billion people severely और मॉडरेटली हंग्री इन 2020, जो कि रिपोर्ट रिलीज की गई बाय 5 यूएन एजेंसीज। इंडिया का इंटरनेशनल इकोनॉमिक रेजिलियंस की बात करें तो इंप्रूव हो गया और ये अब सेकंड पोजीशन पे आते हैं इन 2022। आरबीआई ने twenty second systematic risk survey states credit demand को इंप्रूव किया in the next 3 months. PNB ने साइन किया एक एमओयू इंडियन एयरफोर्स के साथ ताकि पीएनबी रक्षक प्लस स्कीम लॉन्च की जा सके फॉर डिफेंस पर्सनल। फिर एनपीसीआई ने कोलैब किया जेबीआईएमएस के साथ ताकि masters degree programme, masters degree programme launch किया जा सके इन डिजिटल पेमेंट्स। नास्कॉम ने पार्टनर किया ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट एजेंसी के साथ ताकि इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट किया जा सके in the Indian IT SMEs as well as इन्हीं दोनों के बीच में इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ही टूरिज्म को बढ़ाने के लिए भी एक एमओयू साइन किया गया था। फिर अगर हम बात करें महाराष्ट्र मेट्रो एंड नाई के द्वारा वर्ल्ड रिकॉर्ड सेटअप किया गया for building Asia's longest multi layer viaduct in Nagpur, जो कि महाराष्ट्र में ही है। 3.14 किलोमीटर लंबा ये रहेगा। Order of the rising sun की बात करें तो इन्होंने कन्फर किया सनमर ग्रुप के वाइस चेयरमैन को order of the rising sun award से सम्मानित किया गया, जो कि गवर्नमेंट ऑफ जापान के द्वारा दिया जाता है। हॉल एंड साफरान इन्होंने एक एमओयू साइन किया ताकि हेलीकॉप्टर इंजन्स को इंडिया में बिल्ड कर सकें। नासा ने रिलीज किया 78 केजी का garbage bag from International Space Station for the first time, और जो ऑर्बिट में री एंट्री करके बर्न अप हो जाएगा। फिर चार्ल्स लेस्लर जो कि फरारी के ड्राइवर हैं, इन्होंने 2022 की ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स को जीता। विटेली सुविक ये यूक्रेन के ग्रैंड मास्टर हैं, इनके द्वारा second edition of La Planche chess festival को जीता गया और इंडिया के ग्रैंड मास्टर पी इनियान इनकी सेकंड पोजीशन रही। नेक्स्ट आ जाते हैं गॉड गॉड फादर के एक्टर जेम्स कान, इनका रिसेंटली निधन हो गया। Father of Indian internet B K Singhal ji, इनका भी निधन हो गया है। Ex president of Mexico Luis, इनका भी निधन हो गया है। यूनियन मिनिस्टर मीनाक्षी लेखी के द्वारा एक बुक रिलीज की गई ऑन फ्रीडम फाइटर्स। फिर 10 जुलाई को national fish farmers day observe करते हैं, 11 को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, 9 जुलाई को नेशनल स्टूडेंट्स डे ऑब्जर्व करते हैं। फिर त्रिपुरा गवर्नमेंट के द्वारा एक स्कीम लॉन्च की गई अर्न विद लर्न, और यह पार्ट रहेगा आपका विद्यालय चलो अभियान का, जो कि त्रिपुरा के द्वारा ही लॉन्च करी गई थी। ठीक है फ्रेंड्स, ये थी आपकी वन लाइनर न्यूज, आपके डिटेल में भी कवर हो गया है। अब चलते हैं आपके होमवर्क पर। मैंने देखा है काफी बच्चे कहते हैं कि सर जो आप होमवर्क देते हैं, पहले क्वेश्चन कराते हैं, वो आपकी पीडीएफ से नहीं होते। अरे बच्चों, पीडीएफ तो आपने पढ़ ली ना, अब उसके बाद जो आप एक्स्ट्रा काम मिल रहा है आपको वो कीजिए। वो आपको पीडीएफ में तो आपको जो कंटेंट लिमिटेड है, आपके पास 100% कंटेंट है, लेकिन अगर मैं आपको 110% दे रहा हूं तो दिक्कत क्या है? आपका एडिशनल या क्या पता यही क्वेश्चन आ जाए, क्या पता जो 100% कंटेंट हमने दे रखा है वो ना आए और जो 10% ये मैंने क्वेश्चन अलग से करा दिए ये आ जाए। तो जो कंटेंट आपको पढ़ाया जाता है ना वो आप पढ़िए, आप पढ़ाई पे फोकस रखिए, क्या पढ़ाना है क्या नहीं पढ़ाना वो मेरा काम है, आपका काम है सिर्फ पढ़ना। ठीक है, पहला क्वेश्चन होमवर्क आपका, who was recently appointed as the Directorate General of the National Investigation Agency. Second question, pink bollworm, ये अभी रिसेंटली न्यूज में था, infects which of the following crops, किस क्रॉप को ये इफेक्ट करता है। Third question, high resolution camera DRACO, ये पार्ट है किस नासा मिशन का। फोर्थ क्वेश्चन, मेनिंगोकोकल डिजीज, ये मेनिंगोकोकल डिजीज जो है ये किस बेसिकली uh, किस से कॉज होती है आपसे पूछा जा रहा है, क्या वो बैक्टीरिया है, फंगाई है, पैरासाइट है, और ये currently spreading among gay and bisexual peoples in Florida, बताइए। फिर आ जाता है अंबुबाची मेला। अंबुबाची मेला आपका कहाँ ऑर्गेनाइज कराया गया था, किस रीजन में ऑर्गेनाइज कराया गया था, ये आपका फिफ्थ क्वेश्चन। ठीक है फ्रेंड्स, आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हैं ऐसा ही सेशन हम फ्यूचर में लाते रहें तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, आपके कमेंट की बहुत वैल्यू रहती है। बिकॉज देखिए क्या होता है कि कई बार हम अपने पढ़ाते रहते हैं लेकिन कई बार बच्चों को कुछ चीजें समझ नहीं आती, उन बच्चों को फिर वो नेगेटिव कमेंट देते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि काफी सारे बच्चों को वो चीज समझ आती है। तो अगर आपके 100% में से 90% पॉजिटिव कमेंट है एंड 10% नेगेटिव कमेंट है तो we will definitely continue doing these series. हम 90% बच्चों की बात मानेंगे क्योंकि कंटेंट चलता रहेगा। और कंटेंट जो क्वेश्चंस आते हैं आप उसकी तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, बिकॉज सेशन बहुत अच्छा होता है, आपका पूरा कंटेंट कवर किया जाता है ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो, रिवीजन हो सके। एज वेल एज फ्रेंड, जिसने अभी तक हमारी क्वार्टरली वीडियो नहीं देखी है, जिसका सेट 1 अभी तक रिलीज किया गया है, उस वीडियो को जल्दी देखिएगा। एंड आने वाले टाइम में जल्दी से जल्दी हम सेट 2 भी रिलीज करने वाले हैं उस वीडियो का, तो जल्दी से उस सेट 1 को देख लीजिए ताकि आप रिविजन हो सके। एंड फिर सेट 2 भी आपके लिए जल्दी आने वाला है। That's all for the day friends, thank you and have nice. That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड आई मेक श्योर कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल affairscloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है विकास 10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास 10 का कोड यूज कर सकते हैं, आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहां पे मिलेगा।
और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।